हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? तो देखिए, आज हम आप सभी लोगों के लिए CTET 2023 के बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ आए हैं, ठीक है? तो देखिए फ्रेंड्स, जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। देखिए हमारा यही चैनल है at the rate learn with Alpana. Okay friends, तो आइए हम लोग सबसे पहले अपना क्वेश्चन देख लेते हैं कि हमारा क्या क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, देखिए भाग वन है, ये बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र क्वेश्चन है जो कि आपके सी टेट में तीस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपका, देखिए बचपन से वयस्कता के परिवर्तन काल का समय कौन सा है? ठीक है, बचपन से लेकर आपके वयस्कता के परिवर्तन काल का समय कौन सा है? पहला है प्रारंभिक बाल्यावस्था, दूसरा है माध्यमिक बाल्यावस्था, तीसरा है पूर्व संक्रियात्मक बाल्यावस्था, चौथा है आपका किशोरावस्था। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो बचपन से लेकर वयस्कता तक का आपका आ जाता है, इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? किशोरावस्था, ठीक है। देखिए किशोरावस्था बचपन से वयस्कता तक की एक संक्रमणकालीन अवधि है, ठीक है, जिसमें युवावस्था की परिपक्वता और माता-पिता से स्वतंत्रता की चाह होती है। ओके, और देखिए इसमें हम आप लोगों को और समझा दे रहे हैं फ्रेंड्स कि जो किशोरावस्था होता है वो बचपन और वयस्कता के बीच 10 से 19 वर्ष की आयु के बीच का चरण है, ठीक है। और देखिए ये मानव विकास का एक अनूठा चरण होता है और अच्छे स्वास्थ्य की नींव रखने का ये महत्वपूर्ण समय होता है, ठीक है। किशोरावस्था ही है ऐसा आपका अवस्था है विकास की जिसमें आप अपने स्वास्थ्य के नींव की सॉरी स्वास्थ्य का नींव रख सकते हैं, ठीक है। और देखिए जो किशोर होते हैं उनके तेजी से शारीरिक, संज्ञानात्मक और मनोसामाजिक विकास का अनुभव भी करते हैं वे किशोरावस्था में, ठीक है। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसके लिए स्थूल गामक कौशल के उपयोग की आवश्यकता होती है? स्थूल गामक, देखिए फ्रेंड्स एक होता है आपका सूक्ष्म गामक, दूसरा होता है स्थूल गामक, ठीक है। स्थूल को जो होता है उसे हम क्या बोलते हैं? ग्रास मोटर। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका ब्रश से पेपर पर पेंटिंग करना, ठीक है, ब्रश से पेंटिंग करना, ये आपका देखिए फ्रेंड्स ये आपका सूक्ष्म हो जाएगा, ठीक है, ये आपका स्थूल नहीं है, ब्रश से पेपर पर पेंटिंग करना। दूसरा है पेपर के टुकड़े काटना और चिपकाना, ये भी आपका नहीं है, ये भी है। सुई में धागा डालना, ये भी नहीं है आपका। चौथा है आपका चलना और दौड़ना, तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट ऑप्शन है आपका वही फोर्थ ही होगा इसका भी, ठीक है। देखिए ग्रास मोटर यानी कि जो स्थूल गामक कौशल होते हैं, देखिए जिसमें चलने, संतुलन बनाने, ठीक है, दौड़ने और रेंगने जैसे कार्यों को करने के लिए बड़े मांसपेशी समूहों की समूहों के उपयोग की आवश्यकता होती है, ठीक है। जैसे आपका दौड़ना हो गया, खेलना हो गया, कूदना हो गया, ये सब आपका किसमें आएगा, स्थूलगामक में। और जब अगर आपसे पूछ दे कि सूक्ष्म गामक क्रिया कौन सी होती है, तो ये देखिए ये भी आपका पहला हो जाएगा, ब्रश से पेपर पर पेंटिंग करना, टुकड़े काटना, सुई में धागा डालना, ठीक है। ये सब आपका क्या हो जाएगा, सूक्ष्म गतिक कौशल। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने आपको बता दिया है सेकेंड क्वेश्चन का राइट ऑप्शन। आइए फ्रेंड्स हम लोग अब अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। थोड़ा थोड़ा हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे, इसके बाद फटाफट से अपने थर्टी क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। ओके, देखिए हमारा तीसरा क्वेश्चन है कि समाजीकरण की पर, प्रथम संस्था है परिवार, स्कूल, दोस्त, मीडिया। तो देखिए फ्रेंड्स यदि आप लोगों को आ रहे होंगे तो फटाफट से कमेंट भी करते जाइएगा कौन से किसके क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड जो समाजीकरण की प्रथम संस्था होती है वो आपकी कौन सी होती है, वो आपका परिवार होता है, ठीक है। परिवार को परंपरागत रूप से समाजीकरण का पहला एजेंट माना जाता है, ठीक है, क्योंकि यह पहला समूह है जिससे बच्चा बातचीत करता है और जिससे सीखता है, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, यह मान्यता कि भौतिक वस्तुएँ जैसे गुड़िया कार में सजीव गुण हो गुण होते हैं, ठीक है, क्या कहलाती है? पहला है जीववादी सोच, दूसरा है पदानुक्रमित सोच, तीसरा है केंद्रीकरण, चौथा है आपका वर्गीकरण। तो देखिए फ्रेंड्स जो एक मान्यता है जैसे गुड़िया होती है, ठीक है, तो कार में सजीव गुण होते हैं, क्या कहलाती है वो यहाँ पे पूछा गया है। तो जिसमें आपका जैसे कि सजीव है वो उसके अंदर जान है, तो जाहिर सी बात है कि वो जीववादी सोच होगा, ठीक है। वो सोच रही है कि जीव है इसमें, गुड़िया सजीव है, ठीक है, तो वो जीववादी सोच हो जाएगा ये आपका। ओके, देखिए बच्चे जो सोचते हैं कि खिलौना सहित उनके आसपास की हर चीज़ जीवित है, ठीक है। जैसे देखिए एक उदाहरण हम आपको बता दे रहे हैं कि जीन पियाजे द्वारा एनिमिज्म जैसे कि जीववाद कहे जाने वाले पूर्व संचालन चरण की एक प्रमुख विशेषता की ओर इशारा करता है, ठीक है। और देखिए ये इसी में होता है अहम केंद्रित सोच, यही आपका अहम केंद्रित सोच का परिणाम होता है, ठीक है। और निर्जीव चीज़ों को मानवतावादी गुण प्रदान करने की बच्चा को जो प्रवृत्ति होती है वो संदर्भित करता है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, जीववादी सोच। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका देखिए कथन वाला क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा ध्यान देकर आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। ये ऑनलाइन के जो आपके जितने भी शिफ्ट हुए हैं बहुत ज़्यादा इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ऑफलाइन में आशंका है कि दो चार क्वेश्चन जरूर ही मिलेंगे आप लोगों को। देखिए क्या है अभिकथन, ये क्या है, चार वर्षीय रिया लंबे और चौड़े दो बर्तन में एक ही समय में समान मात्रा में पानी डालते समय बर्तनों की ऊंचाई और चौड़ाई को एक ही समय में ध्यान नहीं रख पाती है, ठीक है। रिया जो है वो चार वर्ष की है, लंबे चौड़े बर्तन में दो बर्तनों में पानी भर रही है, वो उसका ध्यान नहीं रख रही है कौन सा लंबा है कौन सा चौड़ा है, ठीक है। अब देखिए इसका कारण क्या है, जीन पियाजे के अनुसार रिया संज्ञानात्मक विकास के पूर्व संक्रियात्मक चरण में है।
ठीक है, जैसे देखिए जीन पियाजे के जो आपके चरण होते हैं वो पार, चार चरण होते हैं, ठीक है, संवेदी गामक, पूर्व संक्रियात्मक और मूर्त संक्रियात्मक, और एक होता है आपका औपचारिक। तो यहाँ पर क्या पूछा है, पूर्व संक्रियात्मक, यानी यानी कि वो बच्चा कौन सी अवस्था में है, वो दूसरी अवस्था में है, ठीक है, दो से सात वर्ष की अवस्था में। अब देखिए यहाँ पर सही विकल्प क्या चुनना है आपको, आइए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए दिया है कि ए और आर दोनों दोनों सही है और ए आर, सॉरी देखिए फिर से हम बता रहे हैं कि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। जो आर है वो ए की सही व्याख्या किया है। ऑप्शन देखिए अगला क्या है कि ए और आर दोनों सही है लेकिन ए आर की सही व्याख्या नहीं करता है, ठीक है। तीसरा है ए सही है लेकिन आर गलत है। चौथा है आपका ए और आर दोनों गलत है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है, ठीक है। और जो आर है वो आपकी ए की सही व्याख्या करता है। क्यों करता है, देखिए यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि जो आ, मतलब जो रिया है आपकी चार वर्ष की, ठीक है, वो देखिए यहाँ पर हमने बताया आपको कि जो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है चरण की, वो क्या होती है, दो सॉरी एक मिनट, हाँ देखिए वो दो से लेकर के आपके चार, सॉरी यहाँ पे सात वर्ष होगा, वो सात वर्ष की अवस्था में है, ठीक है। तो उसने क्या बोला है कि पियाजे के जो रिया है, ठीक है, पियाजे के अनुसार रिया संज्ञानात्मक विकास के पूर्व संक्रियात्मक चरण में है, तो यानी कि वो इसी चरण में है, ठीक है। तो चार वर्ष की है ये, तो ये दोनों ही सही है, ठीक है। और जो आर है ये ए की सही व्याख्या करता है। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स की संकेतों व अन्य तरीकों द्वारा बच्चों को जरूरत पड़ने पर मदद करना किसका उदाहरण है। देखिए पाड़ है, पुनर्बलन है, अनुबंधन है, संज्ञानात्मक द्वंद्व है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स जो आपको जो संकेतों व अन्य तरीकों द्वारा बच्चों को जरूरत पड़ने पर मदद किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, पाड़, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्कैफोल्डिंग, ओके, स्कैफोल्डिंग। देखिए स्कैफोल्डिंग एक ऐसी तकनीक को संदर्भित करता है, ठीक है, जो बच्चों की क्षमता को बढ़ाने के लिए सही समय पर सही मात्रा में सही प्रकार का समर्थन प्रदान करता है। ओके फ्रेंड्स, तो आइए हम लोग अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला सातवां क्वेश्चन है कि बच्चों की शिक्षा के लिए वाइगोत्स्की के सिद्धांत का अनुप्रयोग प्रस्तावित करता है। पहला है आपका सहयोगात्मक शिक्षण सॉरी सहयोगात्मक अधिगम, क्रिया प्रसूत अधिगम, रटंत अधिगम, निष्क्रिय। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, जो निष्क्रिय है और रटंत है, ये दोनों ही आपका तो पहले निगेटिव वर्ड है तो इसको आप हटा देंगे। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, ये तो आपका इनका है नहीं, ठीक है। वाइगोत्स्की क्या बोले हैं, सामाजिक, सांस्कृतिक और सहयोगात्मकता के बारे में इन्होंने बताया है, ठीक है। वाइगोत्स्की ने इसे सहयोगात्मक सॉरी संवाद या अधिगम कहा है, ठीक है, क्योंकि देखिए इसमें जो शिक्षार्थी होता है वो ज्ञान की तलाश करता है, ठीक है, अधिक जानकर अन्य द्वारा प्रदान की गई जानकारी को आत्मसात करता है, यानी कि ग्रहण करता है, ठीक है, फिर उस जानकारी का उपयोग अपने स्वयं के कार्यों को निर्देशित करने के लिए करता है। तो आपको यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए वन, ठीक है। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास के किस चरण में व्यक्ति अपने व्यवहार के परिणाम के बजाय दूसरों की अपेक्षा अनुसार कार्य करता है। देखिए पूर्व संक्रियात्मक चरण, पूर्व परंपरागत चरण, तीसरा है आपका परंपरागत चरण, चौथा आपका पश्च परंपरागत चरण। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, परंपरागत चरण, ठीक है। कोहलबर्ग का जो नैतिक विकास है उसमें व्यक्ति अपने व्यवहार के परिणाम के बजाय दूसरों के अपेक्षा अनुसार कार्य करता है, ठीक है। तो ये आपके परंपरागत चरण में है, ठीक है। देखिए जो परंपरागत चरण है वो नैतिक विकास का दूसरा चरण है, ठीक है, और सही गलत से संबंधित सामाजिक नियमों की स्वीकृति की विशेषता है। ओके फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन देखिए, एक प्रगतिशील कक्षा परीक्षा केंद्रित होती है, पाठ्य पुस्तक केंद्रित होती है, शिक्षक केंद्रित होती है, विद्यार्थी केंद्रित होती है। देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट ऑप्शन है वो जो आपका प्रगतिशील कक्षा होता है वो देखिए आपका विद्यार्थी केंद्रित होती है। ओके फ्रेंड्स, आइए अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन की रेणु एक विद्यालय में, ठीक है, रेणु एक विद्यालय में परामर्शदाता है। हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार प्रभावी परामर्शदाता के रूप में उसके पास कौन सी बुद्धि होनी चाहिए? ठीक है, वो परामर्शदाता है तो जाहिर सी बात है। देखिए फ्रेंड्स अब हम आपको बाद में बताएँगे, सबसे पहले अपना ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या है, ठीक है। देखिए भाषाई, स्थानिक, पारस्परिक यानी कि अंतर्वैयक्तिक, दूसरा है अंतःवैयक्तिक, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स आपका यहाँ पर भाषाई तो होगा नहीं, स्थानिक भी नहीं, क्योंकि ये वो एक परामर्शदाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका देखिए फ्रेंड्स आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा क्या, अंतःवैयक्तिक, ठीक है। देखिए प्रगतिवाद एक छात्र केंद्रित दर्शन, सॉरी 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 ये नहीं होगा आपका, पारस्परिक अंतर्वैयक्तिक ये होगा, ठीक है, क्योंकि वो क्या है, परामर्शदाता है एक, ठीक है। तो देखिए इंटरपर्सनल जिसे क्या बोलते हैं, पारस्परिक, ठीक है, इंटेलिजेंस दूसरों और सामाजिक संबंधों को समझने की क्षमता को संदर्भित करता है, ठीक है। परामर्शदाता तभी वो परामर्श दे पाएगा जब वो दूसरों की जो भी समस्या है, संबंध है, उसको समझेगा, तभी तो वो अपना परामर्शदाता यानी कि परामर्श देगा कि क्या आपको कैसे क्या करना है, ठीक है। देखिए वो दूसरों को, दूसरे के स्वभाव, इरादों, भावनाओं और दृष्टिकोण को समझ सकते हैं और दूसरों से अच्छी तरह से जुड़ सकते हैं, ठीक है। अंतर्व्यक्तिक मतलब जो दूसरों से बात करते, दूसरों को समझ जाए, ठीक है। और अंतःव्यक्ति का क्या मतलब होता है? जो खुद को समझे, ठीक है, यह अंतःव्यक्ति होता है। और अंतर्व्यक्ति क्या होता है? वो आपका होता है जो दूसरों से, ठीक है। देखिए इंटरपर्सनल जो होता है वो दूसरों से होता है, जो इंट्रा होता है वो स्वयं में होता है। ओके फ्रेंड्स, आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं अपना। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार एक शिक्षक को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान प्राइमरी स्कूल के बच्चों से संप्रेषण के लिए किस भाषा का प्रयोग करना चाहिए? देखिए पहला ऑप्शन है आपका केवल क्षेत्रीय भाषा, केवल हिंदी भाषा, केवल अंग्रेजी, बच्चों की मातृभाषा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने आपको पहले ही बताया है कि प्राइमरी स्तर पर जो बच्चे आते हैं उनको मातृभाषा का प्रयोग कराया जाना चाहिए, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है देखिए फ्रेंड्स कि पाँच साल की वैशाली ने, ठीक है, पाँच साल की वैशाली ने अपनी माँ से कहा, माँ मुझे अमित की तरह फुटबॉल चाहिए। वैशाली को जवाब देते हुए उसकी माँ ने कहा, फुटबॉल से तो केवल लड़के खेलते हैं, मैं तुम्हारे लिए एक छोटी सी प्यारी सी गुड़िया लाऊँगी। माँ का जवाब क्या दिखाती है? ठीक है, जेंडर भूमिका में लचीलापन, लिंग समानता, लिंग रूढ़िबद्धता और लिंग प्रासंगिकता। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ये लिंग रूढ़िबद्धता है कि नहीं लड़के तो वॉलीबॉल से खेलते हैं और लड़कियाँ जो है वो गुड़िया गुड्डे से खेलती हैं, ठीक है। ये आपका लिंग रूढ़िवादिता के अंतर्गत आता है, ऐसा कुछ नहीं होता है। देखिए फ्रेंड्स, जो लड़के हैं वो भी वॉलीबॉल खेल सकते हैं, लड़कियाँ हैं वो भी वॉलीबॉल खेल सकती हैं, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, एक लैंगिक स्टीरियोटाइप, ठीक है, और ये देखिए हमेशा ही हानिकारक होता है। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि बच्चों का नामीकरण व उन्हें वर्गों में बांटना। पहला ऑप्शन है अर्थपूर्ण सीखने को बढ़ावा देगा वह सुसाधित, सुसाधित करेगा। दूसरा है आपका बच्चों के समूह में हीनता और सीखने की लाचारी को जन्म देगा। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन, सॉरी, अगला, अगला ऑप्शन है आपका कि सभी बच्चों के अधिगम की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक सकारात्मक रणनीति है। चौथा आपका बच्चों के आत्मसम्मान और प्रदर्शन पर कोई प्रभाव नहीं डालेगा। देखिए फ्रेंड्स, इसका जो राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा कि यहाँ पे क्या पूछा था कि बच्चों का नामीकरण व उन्हें वर्गों में बांटना क्या होता है, ठीक है।
तो देखिए इसका जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा कि बच्चों के समूह में हीनता और सीखने की लाचारी को जन्म देगा। ठीक है, उन्हें वर्गों में अगर हम बांट देंगे अलग अलग तो उनको में हीनता आती है। जैसे हमने प्रतिभाशाली बच्चों को एक ग्रुप में बांट दिया, मंद बुद्धि बालकों को एक में बांट दिया, ठीक है, तो उनको ये अपने आप से ये फील होगा कि नहीं शायद हम पढ़ने में अच्छे नहीं, इसलिए हमें उस ग्रुप से हटा दिया गया है या अलग कर दिया गया है। ठीक है, लेकिन जो हमारे देखिए समावेशी शिक्षा है, इसमें क्या कहा गया है कि सभी बच्चों को एक साथ शिक्षा देना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, नामीकरण मतलब क्या होता है? लेबलिंग लगाना, बच्चों को स्वयं को देखने के तरीकों को प्रभावित करता है। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि सतत व समग्र मूल्यांकन के क्या मायने हैं। पहला है विद्यार्थियों की एक दूसरे से तुलना करना। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तुलना करना है, तुलना करना ये आपका निगेटिव वर्ड होता है। ठीक है, दूसरा है आपका ऑप्शन कि बच्चे के व्यापक विकास से जुड़ी सभी स्कूली गतिविधियों के आकलन के सभी पहलुओं को शामिल करना, ये आपका कुछ हद तक ठीक है, बट हम लोग आगे के जो भी ऑप्शन है उसको देख लेते हैं। तीसरा ऑप्शन है आपका केवल शैक्षिक गतिविधियों के आधार पर बच्चों का प्रदर्शन, ये आपका बिल्कुल गलत, हमने आपसे बोला है जहाँ पे केवल आ जाएगा वो आपका नेगेटिव वर्ड हो जाएगा। ठीक है, चौथा ऑप्शन है आपका, देखिए चौथा ऑप्शन है आपका साल के अंत में बच्चों का मूल्यांकन करना, उनकी गलती कक्षा में पदोन्नति का निर्णय लेने के लिए मूल्यांकन करना, ये भी आपका गलत हो जाएगा, ये भी आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा टू। ठीक है, चौदह का राइट ऑप्शन क्या हो गया टू। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स देखिए, प्रभावी शिक्षक कक्षा में शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में अक्सर जाँच करने वाले प्रश्नों का प्रयोग करते हैं, इससे शिक्षक को किस प्रकार का मूल्यांकन करने में मदद मिलेगी? योगात्मक मूल्यांकन, रचनात्मक मूल्यांकन, मानकीकृत मूल्यांकन, मानक संदर्भित मूल्यांकन। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे जो कक्षा में जो शिक्षक हैं उनको जैसे जाँच करते हैं, ठीक है, तो किस प्रकार से उनको मदद मिलेगा, वो आपका हो जाएगा रचनात्मक, यानी कि ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, रचनात्मक मूल्यांकन देखिए फ्रेंड्स एक नियोजित व सतत प्रक्रिया है, ठीक है, जिसका उपयोग सीखने और सिखाने के दौरान सभी छात्रों और शिक्षकों के द्वारा किया जाता है। ठीक है, ताकि इससे जो उनका इच्छित अनुशासनात्मक सीखने के परिणामों की छात्रों की समझ होती है उसमें सुधार और छात्रों को जो है कि स्वनिर्देशित शिक्षार्थी बनने में सहायता करने के लिए छात्र सीखने के साक्ष्य का उपयोग किया जा सके। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि एक समावेशी कक्षा में शिक्षिका की क्या भूमिका है? ठीक है, एक समावेशी कक्षा में शिक्षिका की क्या भूमिका है? पहला ऑप्शन है आपका कि बच्चों की विविध जरूरतों का पता लगाना व उनका ख्याल रखना। ठीक है, ये आपका देखिए करेक्ट हमें लग रहा है, बट हमने आगे देखना है। देखिए यहाँ पर कुछ खास, यहाँ पे देखिए केवल है, सबसे पहले इसको कट करिए, ये तो आपका होगा नहीं। अगला क्वेश्चन है बच्चों को उनकी अकादमिक क्षमता के आधार पर पहचानना व पृथक करना, ये भी आपका गलत है। ठीक है, अगला है आपका खास जरूरतों वाले बच्चों को विशेषज्ञ के पास भेजना व सुनिश्चित करना कि उन्हें अलग संकाय में पढ़ाया जाना, पढ़ाया जाए, ये भी आपका गलत होगा। आपका राइट ऑप्शन क्या होगा? वन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है देखिए विविध समूहों के विद्यार्थियों के शिक्षण के दौरान एक शिक्षिका को क्या ध्यान रखना चाहिए? देखिए विविध समूह के विद्यार्थियों के शिक्षण का, यानी कि कई समूहों के विद्यार्थी हैं, उनके शिक्षण के दौरान जो आपकी शिक्षिका है उनको क्या ध्यान रखना चाहिए? ठीक है, हर विद्यार्थी को स्वीकारना व सम्मान देना। आइए आगे देखते हैं क्या है। पहला हमने क्या पढ़ा था? हर विद्यार्थी को स्वीकारना व सम्मान देना। दूसरा है आपका सांस्कृतिक विभिन्नताओं को अनदेखा करना। तीसरा है आपका सुसंगत संप्रेषण बनाए रखना। चौथा है अप्रत्यक्ष निर्देश देना। पांचवा है आपका विद्यार्थियों को स्वायत्तता व लचीलापन देना। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो सही ऑप्शन आपका हो जाएगा वो क्या होगा? वन मिनट, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो आपका देखिए पहला जो हमने बोला था कि हर विद्यार्थी को स्वीकारना वो सम्मान करना, यानी कि जो आपका पहला है वो सही होगा। ठीक है, हर विद्यार्थियों को स्वीकार करिए और उसको सम्मान दीजिए। ठीक है, और आगे देखिए क्या होगा, सांस्कृतिक विभिन्नताओं को अनदेखा करना, बिल्कुल नहीं, यहाँ पे सांस्कृतिक विभिन्नताओं को अनदेखा आपको नहीं करना चाहिए। ठीक है, सुसंगत संप्रेषण बनाए रखना, ये आपका सही है। ठीक है, सुसंगत जो संप्रेषण होता है इसको बनाए रखना चाहिए, ये भी आपका सही होगा। और देखिए क्या है कि अप्रत्यक्ष निर्देश देना, ये गलत है। अप्रत्यक्ष आप निर्देश क्यों देंगे? प्रत्यक्ष रूप से दीजिए, जब सभी बच्चे सामने हैं तो उनके आमने सामने बैठ करके निर्देश दीजिए। ठीक है, पांचवा है आपका विद्यार्थियों को स्वायत्तता व लचीलापन, ये भी देखिए आपका करेक्ट है। तो देखिए फ्रेंड्स पहला, तीसरा और पांचवा कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर थर्ड में। तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सत्रह क्वेश्चन का राइट ऑप्शन थ्री। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स है कि एक विद्यार्थी जिसे दृष्टि बाधिता है की विशिष्ट जरूरतों के लिए एक शिक्षक को, पहला ऑप्शन है विविध तरह के दृश्य, सॉरी दृश्यिक प्रस्तुतिकरण पर ध्यान देना चाहिए। ओके, और देखिए आपका दूसरा है आपका कई प्रकार की स्पर्शनीय और हस्तकौशल सामग्री का उपयोग करना चाहिए। तीसरा है बहुत सी मूक फ़िल्में दिखानी चाहिए, बहुत सी संरचित वर्कशीट जिसमें चित्र हो देनी चाहिए। तो ऐसा कुछ नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, आपका इसमें जो राइट ऑप्शन है वो यही होगा कि विविध तरह के दृश्य प्रस्तुतिकरण पर ध्यान देना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स की सामाजिक अंतःक्रिया और मौखिक संप्रेषण में चुनौती किसका विशिष्ट अभिलक्षण है? पहला देखिए है स्वलीनता, दूसरा है अवधान न्यूनता, अतिक्रियाशीलता विकार, तीसरा है पठन वैकल्य, गुणज वैकल्य चौथा है। ठीक है, यहाँ पे फ्रेंड्स आपसे पूछा है सामाजिक अंतःक्रिया और मौखिक संप्रेषण में, ठीक है, चुनौती जो है वो किसकी, सॉरी किसका विशिष्ट अभिलक्षण है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा, वन मिनट, देखिए फ्रेंड्स हमने आपका जो 18 क्वेश्चन बताया ये थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। इसका देखिए यहाँ पर स्पर्शनीय, क्योंकि देखिए वहाँ पे दृष्टि बाधित किया गया है, ठीक है, हमने यहाँ पे ध्यान नहीं दिया, सॉरी उसके लिए। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, दृष्टि बाधित है विशिष्ट जरूरतों के लिए एक शिक्षक को, तो यहाँ पर देखिए कई प्रकार की स्पर्शनीय हस्तकौशल सामग्री का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। वो देख नहीं सकता है तो वो दृश्य कैसे देखेगा, वो जाहिर सी बात है हमने गलत कर दिया यहाँ पे, सॉरी उसके लिए। तो आपका राइट ऑप्शन टू हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, अंतःक्रिया। और देखिए अंतःक्रिया सामाजिक वाला पूछा है तो यहाँ पे पठन और वैकल्य तो होगा नहीं, पठन से आपका देखिए डिसलेक्सिया होता है और गुणज से जो होता है आपका वो डिस्कैलकुलिया होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, स्वलीनता। ओके फ्रेंड्स, देखिए जो आत्मकेंद्रीय स्पेक्ट्रम विकार होता है ना, ए एच डी, एक विकासात्मक विकलांगता है, ठीक है, जो महत्वपूर्ण सामाजिक संचार और व्यवहार चुनौतियों के कारण बनती है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि शिक्षक बच्चों को विभिन्न रंगों वाली चिकनी मिट्टी देकर कहती है कि उनके मन में जो आता है वह बनाएँ, इसके माध्यम से वह बच्चों में खाली स्थान को बढ़ावा देना चाहती है। सृजनात्मकता, रटना, रटना तो आपका गलत हो जाएगा, असहयोग, अनुशासनहीनता। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो सृजनात्मकता ही होगा। ओके फ्रेंड्स, देखिए सृजनात्मकता एक महत्वपूर्ण कौशल होता है, ठीक है, जिसकी छात्रों को स्कूल और जीवन में सफल होने के लिए आवश्यक, सॉरी आवश्यकता होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बचपन के प्रारंभिक सालों में किसके विकास पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? पहला है आपका शारीरिक कौशल, दूसरा सामाजिक कौशल, तीसरा संज्ञानात्मक कौशल, चौथा है आपका संवेगात्मक कौशल, तीसरा आपका संज्ञानात्मकता और पांचवा है अमूर्त तर्क। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा 21 का, वो आपका क्या हो जाएगा, उसका देखिए फ्रेंड्स, अमूर्त तर्क तो नहीं होगा, बाकी ये आपके चारों होंगे, ठीक है? शारीरिक कौशल, सामाजिक कौशल, संज्ञानात्मक कौशल और संवेगात्मक कौशल, ठीक है? बचपन के जो प्रारंभिक सालों में विकास पर ध्यान दिया जाता है, इन्हीं चारों पे दिया जाता है। तो देखिए वन टू थ्री फोर, तो देखिए फ्रेंड्स आपका ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है वन टू थ्री फोर, तो देखिए यहाँ पे थर्ड ऑप्शन में है, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट ऑप्शन आपका थर्ड हो जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स कि रचनावादी कक्षा में अर्थपूर्ण सीखना जानकारी के भंडार व उपयोजन से होता है। दूसरा है अन्वेषण व अंतःक्रिया के द्वारा खोज की प्रक्रिया है। तीसरा है इनाम व सजा के प्रयोग से होता है। चौथा है बारंबार वेधन तथा अभ्यास से होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने आपको पहले ही बताया है, जहाँ पर आपका अन्वेषण और अंतःक्रिया आ जाए वहीं आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। बस क्वेश्चंस को आपको एक बार ध्यान से पढ़ना जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए रचनावाद कक्षा में अर्थपूर्ण सीखना क्या होता है, यानी कि बच्चे खोज की प्रक्रिया अन्वेषण करके अंतःक्रिया के द्वारा सीखें, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन टू हो जाएगा बाईस का। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि एक शिक्षिका एक बच्ची, ठीक है, एक शिक्षिका एक बच्ची जो एक अवधारणा को समझने में असमर्थ है के साथ मिलकर काम करती है, उसे इशारे देते हुए यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? पाठ, शिक्षक केंद्रित शिक्षा शिक्षा शास्त्र, अनुरक्षण, पूर्वाभ्यास, प्रत्यक्ष निर्देश। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आदेश देते हुए बता रही है, तो हमने आपको पहले ही इस क्वेश्चन का आंसर बताया है, आंसर कि पाड़ होगा, ठीक है। इसका फोल्डिंग ऐसी जो एक ऐसी तकनीकी को संदर्भित करता है जो बच्चे की क्षमता को बढ़ाने के लिए समय सही समय पर सही मात्रा में सही प्रकार का सहयोग प्रदान किया जाता है, ठीक है। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। I hope आप लोगों की ये सारी वीडियो हमारी पसंद आ रही होगी, तो आप लोग कंटिन्यू बने रहिए, बिना स्किप किए इसको देखिए फ्रेंड्स, और लाइक और सब्सक्राइब साथ में करते रहिए। देखिए फ्रेंड्स हमारा 24 क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 24 अभिकथन और रीजन वाला कोर्स है, ठीक है, कथन और तर्क वाला। तो देखिए यहाँ पर कथन क्या कहा गया है कि एक शिक्षिका कक्षा को संवादात्मक बनाने के लिए बच्चों के आसपास के पर्यावरण से उदाहरण शामिल करती है, ठीक है। कोई एक शिक्षिका है वो संवादात्मक बनाने के लिए बच्चों के आसपास के पर्यावरण से उदाहरण शामिल करती है, ठीक है। और इसका तर्क देखिए क्या है कि सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ की सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका है, सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ की सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका है, ठीक है। सही विकल्प चुने। अब देखिए यहाँ पर आपका क्या कहा गया है कि ए और आर दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या करता है। दूसरा ऑप्शन है ए और आर दोनों सही है लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। तीसरा है आपका ए सही है लेकिन आर गलत है। चौथा आपका ए और आर दोनों गलत है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स ये जो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ये आपका यही होगा, ए और आर दोनों सही है, आर जो है वो ए की सही व्याख्या करता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर सामाजिक सांस्कृतिक ये किससे संबंधित है, लेव वाइगोत्स्की से, ठीक है। उन्हीं का मानना था कि व्यक्तियों के सॉरी, व्यक्तियों की तरह संस्कृतियों का भी अपना एक जीवन होता है, ठीक है। वे बढ़ते हैं और बदलते हैं, ठीक है। इस प्रक्रिया में निर्दिष्ट करते हैं कि सफल बौद्धिक विकास का अंतिम उत्पाद क्या होगा। ओके फ्रेंड्स, तो अब राइट ऑप्शन आपका क्या है, वन। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से क्या बच्चे समस्या समाधान में बाधा उत्पन्न करेगा, ठीक है। निम्न में से क्या चीज है कि जो बच्चे की समस्या समाधान में बाधा उत्पन्न करेगा। पहला है आपका कि समस्या को सही से पहचानना, ये तो अच्छी बात होती है, अगर समस्या को बेचारा बच्चा जो है वो सही से पहचान जाएगा तो उसको कोई बाधा होगी ही नहीं, ठीक है। दूसरा है समस्या को स्पष्टता से परिभाषित करना, ये भी आपका सही है। तीसरा है पहले सुलझाई गई गल, गई मिलती जुलती समस्याओं के बारे में सोचना, ये भी आपका करेक्ट है। चौथा है वस्तुओं के इस्तेमाल के पारंपरिक तरीके से, पारंपरिक तरीके पर स्थिर, स्थिर रहना, ये देखिए आपका नहीं होगा, यही एक है जो आपका बाधा उत्पन्न करेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका फोर्थ हो जाएगा। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फिर से आपको कथन वाले क्वेश्चंस आ गए हैं, ये थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, ये जरूर से आपके क्वेश्चन में आएगा, तीन चार क्वेश्चन तो पक्का आने वाले हैं ये। देखिए कथन क्या है कि विद्यार्थियों द्वारा की गई गलतियां व त्रुटियां शिक्षकों को सॉरी शिक्षकों व विद्यार्थियों की असफलता को दर्शाती है। ध्यान से देखिएगा कि जो विद्यार्थियों द्वारा गलतियां की जाती हैं, त्रुटियां, और शिक्षकों के द्वारा, ठीक है, वो शिक्षकों और विद्यार्थियों दोनों को असफलता दर्शाती है। और देखिए यहाँ पर तर्क क्या दिया गया है कि बच्चों में खुद से सोचने की क्षमता नहीं होती है तथा उनके सीखने को सुनिश्चित करने के लिए उन्हें लगातार निर्देश देने पड़ते हैं। ऐसा होता है क्या? देखिए यहाँ पर सही ऑप्शन क्या है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका सही ऑप्शन हो जाएगा कि ए और आर दोनों ही सही है और ए आर की सही व्याख्या करता है। ये देखिए बिल्कुल गलत है। यहाँ पे देखिए ये आप ध्यान से पढ़िए कि विद्यार्थियों द्वारा की गई गलतियां व त्रुटियां शिक्षकों व विद्यार्थियों को असफलता दर्शाती है। ये तो बिल्कुल गलत है। गलतियां, गलतियों से तो इंसान सीखता है, तो यहाँ पे असफलता कैसे दर्शाएगी? एक बार इंसान गलती करेगा, दोबारा से फिर से वो अपना सीख लेगा, ठीक है। देखिए जो त्रुटियां होती हैं वो सीखने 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 सिखाने की प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है, ठीक है। और इसमें भी देखिए जो बोला है कि बच्चों में खुद सोचने की क्षमता नहीं होती है तथा उनके सीखने को सुनिश्चित करने के लिए लगातार निर्देश देने पड़ते हैं, ऐसा भी नहीं है, ठीक है, कि बच्चों को बिल्कुल सीखने की क्षमता ही नहीं होती है। ओके, तो देखिए ये आपके दोनों ही कथन गलत हैं, तो आपका देखिए ए और आर यही सही होगा, दोनों ही गलत हैं, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भाव नहीं है? स्मृति, क्रोध, प्यार, भय। तो देखिए फ्रेंड्स, जो आपके भाव नहीं है वो कौन से हैं? देखिए भय तो एक भाव है, ठीक है, डर भाव होता है, प्यार भी भाव होता है, क्रोध भी भाव होता है, यानी कि आपके जो स्मृति है वही नहीं होता, तो आपका राइट ऑप्शन वन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या है कि प्राथमिक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों में आंतरिक अभिप्रेरणा का बढ़ावा देने के लिए क्या कर सकती है? ठीक है, जो प्राथमिक कक्षा की शिक्षिका है वो अपने विद्यार्थियों में आंतरिक अभिप्रेरणा का बढ़ावा करना चाहती है, तो उसके लिए वो क्या कर सकती है? ठीक है, पहला ऑप्शन है हर विद्यार्थी के हर एक प्रयास की प्रशंसा करे। ऐसा तो बिल्कुल नहीं है कि हर विद्यार्थी का हर प्रयास का प्रशंसा वो करेगी तो वो उसको आंतरिक प्रेरणा बनाएगी, ठीक है। दूसरा है अवांछनीय व्यवहार को दंडित करे, ऐसा भी नहीं, इससे भी देखिए वो उसके जो आंतरिक अभिप्रेरणा उसको प्रभावित नहीं कर सकती या फिर बढ़ावा नहीं दे सकती है। तीसरा है विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देकर, एकाएक आप प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देकर के विद्यार्थियों में अभिप्रेरणा का विकास करेंगे तो वो नहीं होता है। देखिए चौथा क्या है कि बच्चों को सीखने में आनंद की अनुभूति को प्रोत्साहित करके, ये आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए जो बच्चे आंतरिक रूप से प्रेरित होते हैं वो कार्यों पर काम करते हैं, ठीक है, क्योंकि उन्हें यह आनंददायक लगता है, ठीक है। जैसे जैसे देखिए बच्चे क्षमता विकसित करते हैं, अधिक जटिल कार्य अधिक आनंददायक होते जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि बच्चे का समग्र शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य अधिगम खाली स्थान है। पहला ऑप्शन है यहाँ पर को प्रभावित नहीं करता है, में बाधा डालता है, से संबंधित नहीं है। चौथा है आपका को सुसाधित करता है। तो देखिए फ्रेंड, जो बच्चे का समग्र शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य अधिगम होता है वो क्या करता है, ठीक है, तो वहां पे देखिए अधिगम को सुसाधित करता है, ठीक है फ्रेंड्स, यही आपका सही होगा। देखिए जब एक बच्चा या युवा अपनी शिक्षा के शिक्षा के साथ आगे बढ़ता है, ठीक है, तो वह तो यह महत्वपूर्ण है कि उनका जो मानसिक होता है, भावनात्मक, सामाजिक और शारीरिक कल्याण एक सुरक्षित देखभाल करने वाले सहायक केंद्रित वातावरण में विकास होता है। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं और हमारा आज का ये लास्ट क्वेश्चन है आपका। देखिए आपका क्या क्वेश्चन है, रूही का मानना है कि उसने ठीक से पढ़ाई नहीं की थी, जिसके कारण उसके विज्ञान की परीक्षा में अच्छे नंबर नहीं आए, जबकि वह विज्ञान में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। रूही अपने रूही अपने प्रदर्शन का आरोपण किस कारक को कर रही है? पर्यावरणीय कारक, योग्यता की कमी, कोशिश की कमी, कठिन भाग्य। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका क्वेश्चन क्या दिया है कि रूही का मानना है कि उसने ठीक से पढ़ाई नहीं की, ठीक है, उसने ठीक से पढ़ाई नहीं की थी, जिसके कारण उसके विज्ञान की परीक्षा में अच्छे नंबर नहीं आए, जबकि विज्ञान में वह बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। रूही अपने प्रदर्शन को आरोपण को आ, को कर रही है, ठीक है। तो वो देखिए कोशिश की कमी, वो देखिए उस सब्जेक्ट में पढ़ने में अच्छी है, ठीक है, बट उसने कोशिश ही नहीं की, पढ़ी ही नहीं, इसलिए उसके जो नंबर है वो कम आ गए, अच्छे नहीं आए थे, ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए उसके नंबर आ गए। तो यही इसका कारण है कोशिश की कमी। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स आज का जो करा थर्टी क्वेश्चन थे आपके सीडीपी के, ठीक है, चाइल्ड डेवलपमेंट के, वो कंप्लीट हुए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स I hope आप लोगों को हमारी क्लास ये पसंद आई होगी। जिन लोगों को पसंद आए ना आए तो भी हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर दीजिए। हो सकता है आगे के क्लास में कुछ आप लोगों को अच्छा लगे। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।